Hello everyone, welcome back to my channel, Divinity, Terror, Sex, Sweat, Truth, Always Exposes Darkness. So, कैसे सब लोग, I hope everyone is fine and you are taking good care of your health. तो आज का जो टॉपिक है guys, वो है current energy, current feelings, जिनके बारे में आप सोच रहे हो, वो वाके में क्या feel करते हैं आपके लिए. ठीक है, और इनका next action क्या रहेगा, of course हम देखेंगे. तो लास्ट में हम runes, initials और जो charms है, इसका reading करेंगे, ठीक है? और ओरकर्स भी देखेंगे, और tarot deck से भी देखेंगे. तो प्लीज लास्ट तक देखेंगे जाने को like, share, subscribe, जरूर करना है आपको Instagram में follow करना है for the additional videos and reels. So, please follow me on Instagram, उसका link description box पे दिया हुआ रहेगा. You can also subscribe to my another channel. Okay, so let's get started. और universe को ये जरूर बदाएगा. Universe, please bless every soul and let the soul unite with their soul में. ठीक है, अच्छा, ये शुरूरात करने से पहले में एक चीज आपको कहते ना, जरूरी समझती हूँ कि वो है कि हर कोई soul, ठीक है, हर एक आत्मा जो पृत्वी में आते है, basically ठीक है, उससे पहले ही वो soul contract में आ जाते है कि कौन उनकी जीवन साथी होंगे, कौन उनको सिक्ष होगा, किस के साथ उनका permanent connection होगा, everything is pre-decided, लेकिन हमारे जो plans है, हमारे जो actions है, हमारे जो कर्म है, वो भी कही ना कहीं पे effect करता है, ठीक है, ये जो current feelings or situations है, ये change हो सकते है, so energies can change every time, ठीक है, तो आप लोग जबी भी इस reading को देखोगे, तब ये valid रहेगा, so timeless है, और ये ज़ लोग के साथ present हो, ठीक है, तो चले, शुरात कर ही लेते है, best of luck to all of you, तो चलो, so universe, spirit, guides and angels, please guide me in the right direction, कि मेरे जो viewers है, जिनके लिए आज वो इस reading देख रहे है, वो वाकिय में क्या सोचते है, उनकी current energies क्या है, please बताए universe, universe, please help me, archangel spirits, holy spirits, please help me, holy spirits, please help me, four of pentacles, okay, ten of pentacles, okay, three of cups, king of cups, मैं थोड़ा साथ जिस कर लेती हूँ, वन आपको तिखाए नहीं देखा, we do have the moon card, wow, four of bats, ठीक है, यहाँ पे numbers, जो important है, वो है, three, four, ten, eighteen, that is nine, okay, so four, four सबस्यादा है, four, four काफी सबस्यादा important हो सकता है, हो सकता है, फोर्थ month, that is April, ठीक है, triple four आप देख सकते हो, 22, 22 आप देख सकते हो, maybe 11, 11 भी देख सकते हो, ten, ten numbers can also be important, बर सबस्यादा है four, four years से problem चल रहा है, यह four years का age gap है, यह चार महीने से कुछ issues चल रहे होंगे, चार अपते से भी हो सकता है, ठीक है, आपके person यह आपके sun science या moon science हो सकते है, Taurus, Virgo, Capricorn, Brishap, Karnia और Makarashi, यहाँ पे है Cancer, Pisces, Scorpio, Kirk, Brishik और Meen, राशी, यहाँ पे है King of Cups, Cancer, Pisces, Scorpio, यहाँ पे है Moon, Pisces, and four of Wands, Ceres, Leo and Sagittarius, Mesh, Singh और Dhanu, राशी, तो कहीना कहीं पे, all the signs have come, so you don't need to worry about, अगर कोई sign नहीं आया है, यह sign मुझे नहीं दिखाए दे रहा है, बट यहाँ पे मैं Oracle Cards को भी, shuffle करूंगी, उसमें से definitely होगा, so energies के उपर या आपके person की feelings के उपर, थोड़ा focus कीजिए, अच्छा, आप जिस person के लिए, आज इस reading को देख रहे हैं, इनके खांदान में, जिस सरह से होता है, जिस सरह से मुझे यहाँ पे दिख रहा है, काफी, जिस सरह से होता है ना कि एक घर में, जिस सरह से समिनदार लोगों के घर में पारंपरिक पूजा होना, ठीक है, पारंपरिक तरीके से खांदान में रिती रिवास चलना, rituals बहुत ज़दा follow होता होगा, ठीक है, हर एक जो system है, उसको follow किया जाता है, नियम जो है, वो बहुत ज़दा strict हो सकता है, ठीक है, इस तरह का खांदान से आपके person belong करते है, maybe late night काम ना करना, लेडीज को घर से बाहार ना जाने देना, या अगर जाने भी देना तो उनको night shift jobs नहीं करवाना, या अपने बहु से या हो सकता है, अपने बेटी से बिलकुल बाहार जाके काम करने का जो मना है, इस तरह का रीती रिवास से, मुझे दिख रहा है काफी ज़दा conservative traditional family से आपके person belong कर सकते हैं या आप, ठीक है, आपके person की current energies में मुझे दिख रहा है कि ये इंसान currently, they are involved in money, luxury, ठीक है, जहाँ पे शुक्र की energy बहुत ज़ादा यहाँ पे ताकतवर दिखाई दे रहा है, शुक्र का जो energy है, वो है, the winner stands for the luxury, the comfort, the, you can say sex, you can say different things, which brings glow to our life, ठीक है, तो आपके person recently मुझे यहाँ पे दिख रहा है, तगड़ा खासा, अभी ये इनसान जो है, काफी ज़दा खुश मिजाज दिखाई दे रहा है, in the initial form, और हो सकता है कि इन्होंने शायद friends के साथ parties किया है, उसका post भी डाला होगा उन्होंने, काफी ज़दा ladies इनके आसपस है, अगर ये mail है तो, और ये जो भी करते है, ठीक है, out of their house, इन-house party का बात नहीं कर रहे हैं, हो सकता है कि बाहर जाके, pub में, disc में, restaurants में, bar में, कहीं पे भी हो, ये parties जहां पे भी कर रहे हैं, ठीक है, हो सकता है, इनके घर से काफी दूर हो, हो सकता है कि आप इस पार्टी में involved नहीं हो यह इनसान जो है आपको बिना बताए ठेक है इनके friends के साथ चले गए है कहीं और ठेक है दोस्टा है यह काफी ज़दा खुश मिज़ाज इसलिए दिख रहा है कि यह अपने frustration को गुसे को tension को stress को relief कर रहे है with parties with moj musti all together now basically जो है ना यह बहुत कुछ चीज यह ऐसे इंसान है इनको समझ पाना बहुत मुश्किल है आपके लिए काफी बार इन्होंने इनका जो mood swing से आपको जहलना पड़ा है and definitely इनके mom and dad बहुत जादा strongly oppose करते हैं आप दुनों के relationship को ठीक है दूसरा चीज जो मुझे यहां पर दिख रहा है यह काफी सदा over positive है आपको लेके लेकिन आप अगर इनको control करना चाहते हो तो यह बलकुल allow नहीं करते हैं basically अगर मैं आपको हकीकत बताओ पैसा और आप ठीक है तो यह इनसान जो है materialistic goals को लेके बैठे हुए रहते हैं हमेशा but जो ultimate उनका feelings दिखाए दे रहा है वो है marriage ठीक है marriage मुझे यहाँ पर दिखाए दे रहा है वो आपके साथ शादी करना चाहते है but after getting settled ठीक है वो ऐसी शादी करना चाहते है आपसे जहाँ पर उनके घर का हर एक सदस्य यहाँ पर involved हो ठीक है all people should be involved in their functions वो ऐसे ही चाहते है ठीक है बिलकुल ऐसे ही चाहते है दूसरा चीज है यह अपने माता और पिता को बिलकुल परेशान होना नहीं देना चाहते है और इनकी current energies यह भी है यह काफी ज़ाद emotional भी हो रहे है मैंने आपको पहली बता कि over emotional हो रहे है और इनके energies जो है शायद recently इनके साथ किसी का fight हुआ है third party भी हो सकती है तो यह काफी ज़ादा tensed है और tension के वज़े से यह अपने friends के साथ मिल जुलके वो समय जो है वो बिता रहे है क्योंकि आप शायद इनके life में नहीं हो यह आपके साथ यह सब कुछी शेयर नहीं करते है वो भी मुझे दिखाए दे रहा है they don't want to share everything with you because they are a private person ठीके उनके मतलब आप बोल सकतो royalty कुछ ही अलग है royalty not loyalty जिस तरह से सामराज्य की जो मालिक होता है ठीक है कहीं नहीं पर राजा महराजा sorry उनकी सिंदेगे में देखो कि आप काफी साथ secrets है इसलिए उनके जो महल होता था उहां पर भी कुछ secrets रास्ते जाते थे right तो कहीं न कहीं पर हमेशा रास जुड़ा हुआ रहता है कोई भी बहुत बड़ा खांदान हो ठीक है कोई बहुत बड़ा इंसान हो तो उनके जिंदेगी में हर एक secret story जिस सब लोग की जिंदेगी में हम common हैं तो हमारा secret story बहुत ही कम होगा छोटा होगा जितना बड़ा होता जाएगा इंसान सक्सेस मिलता जाएगा तो secret story जादा बढ़ता जाएगा this is the actual this is the reality ठीक है तो काफी कुछ आपसे यह हाइट किये है इनके कोई relationship ऐसे भी है जो काफी जादा it's you can say it's very taboo for the society शायद समाज भी यह relationship accept नहीं करता ठीक है तो यह relationship में आपके person currently involved होते विए भी दिखाई दे रहा है लेकिन वह वहाँ पर भी खुश नहीं है क्योंकि वहाँ पर जो illegal जो नाजायस relationship है ठीक है जो नाजायस रिष्टा है वो उनको काफी ज़दा hurt कर रहा है तो यह इंसान वहाँ से अपना कदम को पीछे करने वाले है बट यह इंसान फिर भी they are not expressing they are not revealing जिस तरह से नकाब पहना हुआ जाता है ना जिस तरह से सर्दी के समय पे हम अपने body को cover कर देते हैं यह अपने feelings को cover up कर रहे हैं and they are showing that it's all fine मैं अगर आप इंसे पुछो भी तो यह बताएंगे no it's all fine सब को सही चला रहे है मैं मुझे यह भी लग रहा है कि इन्होंने recently fight भी किया होगा अपने parents के साथ ठीके कुछ property disputes के बारे में या जब बठवारा हो रहा होगा इनके भाई हो सकता है बहन हो सकते हैं तो उनमें कुछ differences शायद होगा तो इनको लेके भी शायद कुछ problems चल रहे है ठीक है दूसरा चीज जो मुझे यहाँ पर दिख रहा है यह इंसान parties बहुत ज़्या करते हैं मतलब they have the habit of drinking as well as smoking कुछ लोग के लिए it's not for everyone ठीक है जब ही टेंशन आया तो इन्होंने वह addiction खुदी के अंदर उन्होंने डाल दिया ठीक है तो हम देख लेते हैं गाईस इनका जो है ना मुटिफ क्या है वाकिए में यह इंसान जो है क्या चाहते है वाट दू देवांट बेसिकल्ट वाट देवांट बेसिकल्ट इन्सान चाहते क्या है बेसिकल्ट बेसिकल्ट देखो 17 औ 26 इस वरी इंपूर्ट ओके अस्वेल आस्वेल आस्टिन नम्बर इस इंपूर्ट यहां पे है 25 25 इस व्ह दिख्राइब 25 यहां पे यहां है स्य आप फिन्सान का मुटे यह तुमरेशνशिप को बैलन्स आजाए जिससे करने से यह जिस तरह से हम जुम जाते है या काही नहीं पर साइक्लिंग करते है यह अब जो भी हम regular इस्सतायजuestoर रूटीन इससेज करते हैं तो ऊसमें हमारे इस वो पर जाता हे हम स्ट्रेस ले सकते है और हमारे stress जो है वो गायब भी हो जाता है यह सब करने से तो आपके person चाहते है okay they are using different tricks हो सकता है कि वो tricks भी अपना रहे हो कि relationship में कैसे balance रहे हैं और यह खुद के अंदर भी वो changes दिखाई देता है तो आपके person जो है पहले से बहुत जादा improve किये है दूसरा चीज है कि यह कोई past चीजों को बहुत जादा दिल से ले चुके है शायद आपने अगर उनको कुछ बता भी दिया होगा in the past तो उस चीज को लेके अटक गये है शायद आपने उन्होंने कुछ स्टार्ट किया आपने कुछ बोला ट्रिगरीं हुआ फिर ऐसा कुछ हुआ तो यह past चीजों को लेके ठीक है उसको लेके involved भी हो रहे है कही नहीं पर उनको कुछ mysteries है या कुछ यहाँ पर मुझे दिख रहा है कुछ secrets है जो आपको तो बोल नहीं रहे है लेकिन बोलना चाते है और नहीं बोलने के वज़े से इनके और भी घुटन जो है उनका बढ़ता जा रहा है there are several things to be told आपको मैं आपको सच बताओ हकीकत बताओ उनको अगर आपको एक बताना है ना एक story book लिखा जा सकता है या अपने जिंदेगी की हकीकत जो है किस सरसे उनको childhood में वो हो सकता है कि कुछ past wants हो उन्होंने कुछ देख लिया हो ऐसा ठीके जो उनको उस childhood में नहीं देख देखना चाहिए था ठीके बच्पन में ऐसा उन्होंने कुछ scene देख लिया जो उनको नहीं देखना चाहिए था तो उसका असल भी उनके दिमाग के उपर बढ़ा है ठीके तो इसलिए उनके सुभावाव आप देखोगे काफी सद यूनीक है और काफी सद रूखे सुखे करते होंगे कभी कबार कि उन्होंने कुछ ऐसा experience किया जो बच्पन में बहुत कमी लोग उसको experience करते हैं I don't want to say that but कई नहीं परिवार में ही कुछ उन्होंने प्राइवेट कुछ देख लिया होगा या सुन लिया होगा जो उनको दिल को बहुत जादा चगना चूर कर बैठ ठीक है बट यह इंसान आपके संगत में आके काफी जदा इन्होंने अपने आपको हील किया हुआ है ठीक है और मुझे यहां पर दिख रहा है वो चाहते हैं आप उनके बदन से एकदम पूरी तरह से fix हो जाए and definitely they want to hug you, they want to care for you, यह affection, यह love जिस तरह से हम pets को बहुत प्यार करते हैं अपने जान से भी जादा हम उन्हें प्यार करते हैं तो यह इंसान आपको वही समझते हैं ठीक है and they want the healing देखो यह चाहते है कि उनके जिन्देगी में जो white light है वो enter करें जो dark energies में वो रहे है और यह नकाब आप देख रहे हैं वही नकाब यहां पर निकल रहे है so masks are definitely gonna be open ठीक है तो यह इंसान definitely ऐसा करें बट इनके जो चीज है ना वो कभी-कभी manipulate भी करते हैं situation को जब उनको लगता है नहीं कुछ खास फायदा होने वाला नहीं है तो वो manipulate करते हैं आप tricks खेलते हैं tricks अपनाते भी है games play करते हैं आपके साथ तो आपको वो चीज बहुत ज़्यादा intolerable हो जाता है कि अगर यह इंसान मुझे प्यार करते हैं तो ऐसा क्यों करते हैं कि इनका जो nature है बहुत ज़्यादा affected है due to their child वो due to their even adulthood भी हो सकता है कि college life में जब थे या नौकरी के समय पे ठीके कुछ ऐसा हाथसा हुआ जिनके वज़े से इनकी जो पूरी तरह से attitude है expression है behavior है lifestyle है पूरी तरह से बदल गये थे तो common man बट हो गये extraordinary बट आप इनके वर्ष में ठीके नहीं आना चाहते हो क्योंकि आपको इनसान किस तरह कर किस किसम का इनसान है ठीक है इनके mood swings में आपको बताया कभी अच्छा है कभी बुरा है मतलब होसाता है ना कि आपका मतलब इनका reality ना कभी कबार आप confusion में आ जाते हो हो क्या रहा है ये ठीक है so this sometimes apply tricks in order to test you also या आपको testing भी करते है कभी कबार ठीक है ये test क आपके जानना चाहते है कि आप सही में इनको प्यार करते हो या आपका भी दिखावा है ठीक है तो इस तरह का mentality इनका है अभी मैं देखते हूं इनका जो है ना आपका क्या feelings है या आपकी क्या energy है इस वर ठीक है seven of swords ओके आपकी क्या energy है इस वर आपका क्या feelings है इस वर ओके five of hands yes oh my god eight of friends है एक्वेज में लीब्रा कुम में तुन दोला राशी है इस लियो सजिटेरियस ओके आपको लगता है यहां पर five seven eight is important so claim करना rating को by eight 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 और by four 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 यहां पर ना मुझे यहां पर इस तरह से महसुस हो रहा है कि आपको आपका feelings बहुत जादा अभी जिस तरह से immunity हो जाने से हमें बहुत सदा diseases हो जाते हैं कोई भी बिमारी हमें लग सकता है अगर हमारे immunity system जो है वीख हो जाए ठीक है तो कहने कहने पर मुझे यह भी feel हो रहा है कि आपको ऐसा लग रहा है यह इंसान मुझे पूरी तरह से emotionally यह मुझे hurt किये हैं यह मुझे break cut चुके है already अगर मैं इनको मौकात हूँ एक बार मेरे सिंदेगी में वापस आना चाहते हैं तो शायद यह फिर से मेरे से ठीक है मुझे इनके fairy temperament से मुकाबला करना पड़ेगा फिर unnecessary fight हो जाएगा कुछ दिन अच्छा से बात होगा फिर problems create होंगे तो आपको कुछ समादान नहीं मिल रहा है you are still unclear कि इनके सही में यह वापस आएंगे की नहीं आएंगे तो आप दोनों का family राजी होंगे या नहीं यह अपने वादल से ठीक है मुकर तो नहीं जाएंगे इनका mind पे क्या चल रहा है यह already a game player है manipulative person है तो यह क्या already सुधर गया है पहले से ऐसे ही है तो बहुत कुछ all at a time question सबकी चल रही है आप चाता हो कि यह जल से जल वापस आए कुछ लोग के लिए and they should give you commitment बड़ आप यह भी सोच रहे हो कि इनसान तो मेरे दर्व देख भी न इनसान आपके बारे में deeply सोच रहे है ठीक है बट इनसान की जो फित्रत है वो थोड़ा सा ठीक है इस तरह के इनसान है कि मेरे घुटनों पे लोग मात हटे के इस तरह से है यह अपने आपको मतलब superior से superior समझते है ठीक है बहुत ज़ादा melodrama create करते है इनसान ठीक है और दिख इनसे बेटर को इनसान आपको शायद as a life partner नहीं मिलेगा ठीक है कुछ लोग के लिए आपके परसन हो सकते है कि already married हो and definitely this person has the attitude like this ठीक है कि शायद इनके लिए possible नहीं है आपको promise देना या इन्होंने शायद आपको बताया होगा कि we can live in a living relationship but it is not possible for us to get married हम एक ओपन नहीं कर सकते बहुत कुछ चीज इन्होंने बताया होगा but actually they feel a lot about you ठीक है जो मैंने देखा वहाँ पे इस तरह का ठीक है तो दूसर चीज है जो मैं आपको कहना चाहती हूं as an advice that आप हमेशा इस परसन की सोच में रहके अपने आपको ठीक है don't take too tension and don't you can say that limit your thoughts ठीक है आप सोच हो limitation में मत रखें इस इंसान के साथ अगर आपको relation create करना है फिर से या आगे बढ़ना है इस relationship को लेके आपको इनके हिसाब से चलना पड़ेगा even उनको भी आपकी हिसाब से चलना पड़ेगा so there should be a balance in the relationship ठीक है balance होना चाहिए वरना ही ये relationship पुरी तरह से imbalance होता जाएग बर ये भली बाती जानते है कि ऐसा कुछ होगा तो इसलिए ये अपने उपर focus कर रहे है जो मैंने देखा पर अपने stability के ऊपर ये they are trying to build up themselves अभी अगर मैं बता हो ये पूरी तरह से अपने career में focused है ठीक है and who अपने problem से deal कर रहे है मुझे दिखाई दे रहा है बट उसी के ल जा रहे है ताकि वो जो तकलीफ है ठीक है वो stress जो है वो stressful free हो पाए ठीक है इसलिए जा रहे है मौझ मस्ति कर रहे है ताकि वो कुछ चीज है गम है जो बूला पाए इसलिए तो देख लेते हैं ये आट से सो टी आर एटी आर पी पैट या आपको ऐसा ऐसा करेंगे बच्चे की तरह इए डबली केंगी देन नेम और योर नेम 582 एस आर मेरी अंगेल ही कहां से यह आ प्यार रही है ठीक है जेड गविल ओ फॉर्च्वन एस एच ठीक है यह चाहते हैं वो अब ओके संग्लाइस पैने की शौक ही नहीं आपके परसन इनकी नीशिल्स हो सकते हैं यह संग्लाइस है यह हो सकता है कि इनोंने लेजर लगाया हो मतलब लेजर तेरापी किया हो अपने आखों में और यह लेंस का यूज बहुत ज़दा करते हैं और डेफिनेटली पता नहीं लॉम का क्यों आया है मझे ओके इस सार सिनियर हो सकते हैं आपसे ओके एज में गैब है शी कोई थार्ट पर्टी इंवर्ल हो सकता है यहाँ एक फ्लाइट है यह परसन बहुत ज़दा ट्रैफिल करते हैं यह आपके पास आना चाहते हैं काफी ज़दा डिफेंसिव है यह इ ठीके जी कोई चैनल से रिलेट्ट हो सकता है मेडिया से रिलेट्ट कर सकता है जी यहाँ पर पूरी तरह से आ अऩाया है कि कैपिटल कुछ इन्वेस्मेंट्स मुझे दिखाए दे रहे हैं ओके रैट हो सब्सक्राइब बिस्नेस प्रोफेशनल यह हो सकते हैं रैट इस अल्वेज विगन से लुकिंग फॉर ऑपर्चुनिटीज एंड रैट हमेशे टीम में रहते हैं सेटर्टी भी आ रहा है सेटर्टी कुछ खास हो सकता है ओके फिर से जीशन पतानी जीशन यहां पर क्यों बारबार चैनलाइस होता है पीस ही अपने लैप टॉप्स कंप्यूटर में काफी जादा काम करते है इंसा या जब आप इस रीविंग में को देख रहे होंगे शायद पहली आपने कुछ कंप्यूटर में काम कर लिया होगा 2825 जा जाप टॉप्स कंप्यूट यह 285 जाप पाथ नबर पो सकता है टेक है तो इस अल अबाट तोड़ी इस रीविंग में को दो लागे और प्लीस एंट क्यूटर में कंप्यूटर थे टेल आप यह लाइव आप इस राफ प्र टूंड टूंड प्रूंड घर आप्स